हे गाइस, जय हिंद। आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो मोस्ट इम्पोर्टेंट एमसीक्यू सीरीज़ का पार्ट थ्री, यदि आपने फर्स्ट और सेकंड पार्ट नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम लिंक डाल देंगे, आप उन दोनों वीडियो को वॉच कर लीजिएगा, आपको बहुत ही बेनिफिट होगा। ठीक है, सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत ही most important and selected question हमने इस वीडियो में लिए हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने एक स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर ज़रूर करिएगा। ठीक है, चलिए चलते हैं अपने वीडियो पर। तो फर्स्ट क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन है, कर मत दो कथन को किसने कहा था? तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, कर मत दो, ये एक नारा है, कथन को किसने कहा? ठीक है, first option Sardar Vallabh Bhai Patel, second option है भगत सिंह, थर्ड ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू और फोर्थ है मुंशी प्रेमचंद। तो I hope पाँच सेकंड का टाइम देते हैं हम आपको। तो चलिए, इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है फ्रेंड्स सरदार वल्लभ भाई पटेल। कर मत दो जो कथन लिखा है वो है सरदार वल्लभ भाई पटेल द्वारा कहा गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दूसरा। ठीक है, पहला आम बजट किसने पेश किया था? फर्स्ट ऑप्शन है जॉन मथाई, सेकंड ऑप्शन है लॉर्ड विलियम बेंटिक और थर्ड ऑप्शन है पी के षणमुखम शेट्टी और फोर्थ ऑप्शन है जेम्स प्रिंसेप। चलिए पाँच सेकंड देते हैं, हर क्वेश्चन में आपको पाँच सेकंड मिलेंगे। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो है Lord William sorry P K Shanmukham Chetty. ठीक है, पी के षणमुखम सेट्टी, पहला आम बजट जो है पी के षणमुखम सेट्टी ने प्रस्तुत किया था। ठीक है, चलिए थर्ड क्वेश्चन, क्वेश्चन है दिल्ली पर आक्रमण करने वाला प्रथम मराठा कौन था? दिल्ली पर आक्रमण करने वाला प्रथम मराठा था। फर्स्ट ऑप्शन है बाजीराव द्वितीय, सेकंड ऑप्शन है बाजीराव प्रथम, थर्ड ऑप्शन है वीर शिवाजी और फोर्थ है महमूद गजनवी। तो I hope ये क्वेश्चन आपको आता होगा। ठीक है, तो इसका आंसर जो है मैं रिवील करने जा रहा हूँ। इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सेकंड। ठीक है, बाजीराव प्रथम। दिल्ली पर आक्रमण करने वाला प्रथम मराठा था बाजीराव प्रथम। ठीक है, I hope ये क्वेश्चन आपको याद हो गया होगा। यदि ये याद ना हुआ हो तो आप इस वीडियो को एक या दो बार जरूर वॉच करिएगा। ठीक है, चलिए next question, question number fourth, Gaban के लेखक का नाम क्या है? First option Munshi Premchand, second option Maithili Sharan Gupt, third option Mahadevi Verma और फोर्थ ऑप्शन जयशंकर प्रसाद। तो गबन के लेखक का नाम क्या है? I hope ये क्वेश्चन आपको आ गया होगा। अगर, अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं आया है तो आप मेरी इस वीडियो को वॉच करिएगा, ठीक है। और आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा कि आपके क्वेश्चन कितने सही हुए और आपका जो स्कोर है कितने परसेंट हुआ, ठीक है। इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो है मुंशी प्रेमचंद। गबन के लेखक का नाम मुंशी प्रेमचंद जी है। मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा गबन लिखा गया था, ठीक है। चलिए next question, question number five, Paris में स्थित रोनाल्ड गैरोस स्टेडियम का संबंध किस खेल से है? पेरिस में स्थित प्रसिद्ध रोनाल्ड गैरोस स्टेडियम का संबंध किस खेल से है? फर्स्ट ऑप्शन है क्रिकेट, सेकंड ऑप्शन है कुत्तों की दौड़, थर्ड ऑप्शन है सांडों की लड़ाई और फोर्थ ऑप्शन है लॉन टेनिस। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है फ्रेंड्स लॉन टेनिस, ठीक है। जो रोनाल्ड गैरोस स्टेडियम है वो लॉन टेनिस से संबंधित है, ठीक है। चलिए next question, question number six, Kuchipudi नृत्य का संबंध किस राज्य से है? कुचिपुड़ी नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो चलिए इसके ऑप्शन देख लेते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, सेकंड ऑप्शन है झारखंड, थर्ड ऑप्शन है आंध्र प्रदेश और फोर्थ ऑप्शन है छत्तीसगढ़। तो कुचिपुड़ी जो नृत्य का संबंध है वो I hope सभी लोगों को पता ही होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो लगातार navy and air force by group में लगातार विगत वर्षों में पूछे गए हैं। मैं वही सिलेक्टेड क्वेश्चन को ले रहा हूँ जो विगत वर्षों में पूछे गए हैं, ज़्यादातर परसेंटेज उनका आया है। ओल्ड पेपर से क्वेश्चन ले रहे हैं, आपके लिए इतनी मेहनत करके पीडीएफ तैयार कर रहे हैं, उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो, तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है फ्रेंड्स आंध्र प्रदेश। कुचिपुड़ी जो नृत्य है वो आंध्र प्रदेश से संबंधित है, ठीक है। चलिए next question, question number seven, Mohammad Ali Jinnah को कायदे आजम की उपाधि किसने दी? मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम की उपाधि किसने दी? फर्स्ट ऑप्शन है महात्मा गांधी, सेकंड ऑप्शन है सुभाष चंद्र बोस, थर्ड ऑप्शन है रविंद्रनाथ टैगोर, फोर्थ ऑप्शन है जॉर्ज पंचम। तो मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम की उपाधि, कायदे आजम की उपाधि महात्मा गांधी के द्वारा दी गई थी, ठीक है। मोहम्मद अली जिन्ना को कायदे आजम की उपाधि महात्मा गांधी द्वारा दी गई थी, ठीक है। चलिए next question, question number eight, द्वितीय विश्व युद्ध काल में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? फर्स्ट ऑप्शन है इब्राहिम लिंकन, सेकंड ऑप्शन है विंस्टन चर्चिल, थर्ड ऑप्शन है क्रिश्चियन पेलॉड और फोर्थ ऑप्शन है कार्ल लैंडस्टेनर। I hope ये क्वेश्चन आप लोगों को पता होगा, यदि पता नहीं है तो आप इस वीडियो को जरूर वॉच करिएगा। ठीक है, तो द्वितीय विश्व युद्ध काल के में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री जो थे वो थे विंस्टन चर्चिल। विंस्टन चर्चिल जो थे द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है सबसे कठोरतम पदार्थ है। सबसे कठोरतम पदार्थ है। फर्स्ट ऑप्शन हीरा, सेकंड ऑप्शन सोना, थर्ड ऑप्शन लोहा और फोर्थ ऑप्शन इस्पात। तो I hope ये क्वेश्चन आपको आता होगा। तो आप इस क्वेश्चन का आंसर, मैं इस क्वेश्चन को नहीं बताऊंगा, आप इस क्वेश्चन के आंसर को कमेंट बॉक्स में इस, इस क्वेश्चन के आंसर को दीजिए। ठीक है, चलिए next question, question number ten, मस्तिष्क वजन कितना होता है? जो मस्तिष्क जो है, जो मस्तिष्क का वजन कितना होता है? ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन ढाई सौ ग्राम, सेकंड ऑप्शन तेरह सौ पचास ग्राम, थर्ड ऑप्शन पंद्रह सौ ग्राम और फोर्थ ऑप्शन सोलह सौ चालीस ग्राम। चलिए पाँच सेकंड का टाइम देते हैं आपको। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला वो होने वाला फ्रेंड्स तेरह सौ पचास ग्राम। ठीक है, मस्तिष्क का वजन जो होता है साढ़े तेरह सौ ग्राम का होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, स्टोरेज बैटरी में यूज होने वाला लिक्विड है। फर्स्ट ऑप्शन ethylamide, second option sulphuric acid, third option है एमिनो अम्ल और फोर्थ ऑप्शन है H C L. H C L. चलिए पाँच सेकंड देते हैं इस क्वेश्चन के लिए। I hope आपको ये क्वेश्चन पता होगा, यदि नहीं पता है तो वीडियो को वॉच करिएगा और आंसर को याद कर लीजिएगा। ये क्वेश्चन जो है बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। अधिकतर ये क्वेश्चन नेवी और एयरफोर्स के वाई ग्रुप और एसएससी लेवल की, मतलब हम आपको क्या बताऊं, जीएस आपको पढ़ा रहा हूं, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो एसएससी लेवल में भी पूछे जा चुके हैं। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है सल्फ्यूरिक एसिड। ठीक है, स्टोरेज बैटरी में सल्फ्यूरिक एसिड का प्रयोग किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुनैन किस वृक्ष से प्राप्त किया जाता है? कुनैन किस वृक्ष से प्राप्त किया जाता है? चलिए पाँच सेकंड देते हैं क्वेश्चन के लिए। फर्स्ट ऑप्शन है सिनकोना, सेकंड ऑप्शन है चीड़, थर्ड ऑप्शन है बांस और फोर्थ ऑप्शन है एलोवेरा। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है फ्रेंड्स सिनकोना से। कुनैन जो है सिनकोना से प्राप्त किया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह, पुराणों की संख्या कितनी है?
सोलह, सेकंड ऑप्शन अठारह, थर्ड ऑप्शन ट्वेंटी मतलब बीस, और फोर्थ ऑप्शन है चौबीस। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है फ्रेंड्स अठारह। ठीक है, पुराणों की संख्या जो है अठारह है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौथा, कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी अधिक उपजाऊ होती है? फर्स्ट ऑप्शन है लाल मिट्टी, सेकंड ऑप्शन है जलोढ़ मिट्टी, थर्ड ऑप्शन है काली मिट्टी, फोर्थ ऑप्शन है बलुआ मिट्टी। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है फ्रेंड्स काली मिट्टी। कपास की खेती के लिए काली मिट्टी बहुत ही अधिक उपजाऊ है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है फिफ्टीन, जादू टोना का संबंध किस वेद से है? First option Samaveda, second option Yajurveda, third option Atharvaveda और फोर्थ ऑप्शन है आयुर्वेद। तो इसका राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है फ्रेंड्स अथर्ववेद से। ठीक है, जादू टोना का संबंध जो है अथर्ववेद से है। चलिए next question, question number sixteen, rail rail budget को सामान्य बजट से किस सन में अलग किया गया था? ये आप इस पर डबल स्टार लगा लीजिए, क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण, ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। ये क्वेश्चन अधिकतर विगत वर्षों में देखा गया है और अधिकतर पूछा भी जाता है। तो चलिए पाँच सेकंड देते हैं इस क्वेश्चन के लिए। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला फ्रेंड्स 1924 से 1925 ईस्वी के बीच। ठीक है, रेल बजट को सामान्य बजट से 1924 और 1925 ईस्वी में अलग किया गया था। चलिए next question, question number seventeen, वर्तमान में मूल कर्तव्य की संख्या कितनी है? फर्स्ट ऑप्शन है ग्यारह, सेकंड ऑप्शन है बारह, थर्ड ऑप्शन है आठ और फोर्थ ऑप्शन है नौ। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है फ्रेंड्स ग्यारह। ठीक है, वर्तमान में मूल कर्तव्यों की संख्या जो है ग्यारह है। चलिए next question, question number eighteen, उगते हुए सूर्य का देश कहा जाता है। उगते हुए सूर्य का देश कहा जाता है। First option New Zealand, second option Japan, third option Australia, fourth option America. तो I hope ये क्वेश्चन आपको आ, आ गया होगा। तो इसका जो आंसर है वो रिवील करने जा रहा हूँ। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो है जापान। उगते हुए सूर्य का देश जापान को कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, वेलिंगटन ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? First option cricket, second option ice hockey, third option नौकायान और फोर्थ ऑप्शन हॉकी। चलिए पाँच सेकंड देते हैं इसके लिए। I hope ये क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। आप सभी लोग तैयारी करके बैठे हुए हैं, आपसे प्रैक्टिस के लिए इस चैनल को विजिट करते हैं, ठीक है। और इस चैनल से आपके, आपको बहुत ही बेनिफिट मिलने वाला है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। तो दोस्तों आप इस वीडियो को अपने एक स्टडी रिलेटेड ग्रुप में भी शेयर करिएगा, ठीक है। तो इसका जो, जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है फ्रेंड्स नौकायान से। वेलिंगटन ट्रॉफी का संबंध नौकायान से है, ठीक है। चलिए next question, question number twenty, विश्व मौसम संगठन का मुख्यालय स्थित है। First option France, second option है जेनेवा, थर्ड ऑप्शन है मनीला, फोर्थ ऑप्शन है इटली। चलिए पाँच सेकंड देते हैं इसके लिए। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है जेनेवा में, ठीक है। विश्व मौसम, मौसम संगठन का मुख्यालय जेनेवा में स्थित है। चलिए next question, question number twenty one, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेवी में अधिकतर ये क्वेश्चन पूछा जाता है। आप इस पर ट्रिपल स्टार लगा लीजिए, डबल नहीं ट्रिपल स्टार लगा लीजिए, ठीक है। पृथ्वी तल से पलायन वेग का मान कितना है? I hope ये क्वेश्चन आपको पता ही होगा क्योंकि ये डेली रूटीन क्वेश्चन है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन है ग्यारह पॉइंट टू किलोमीटर प्रति घंटा, फोर पॉइंट टू किलोमीटर प्रति घंटा, ट्वेल्व पॉइंट फोर किलोमीटर प्रति घंटा और फोर्टी सेवन किलोमीटर प्रति घंटा। तो ये क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है फ्रेंड्स ग्यारह point two, eleven point two kilometre प्रति घंटा, ठीक है। चलिए next question, question number twenty two, C I S F की स्थापना किस सन में हुई? फर्स्ट ऑप्शन है nineteen sixty, second option nineteen sixty five, third option nineteen sixty nine और फोर्थ ऑप्शन नाइनटीन सेवेंटी। चलिए पाँच सेकंड देते हैं इस क्वेश्चन के लिए। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है friends nineteen sixty nine. C I S F की स्थापना 1969 में हुई थी, ठीक है। चलिए next question, question number twenty three, ऊंचाई बढ़ने से वायुमंडलीय दाब में क्या प्रभाव पड़ता है? ऊंचाई बढ़ने में बढ़ने से वायुमंडलीय दाब में क्या प्रभाव पड़ता है? फर्स्ट ऑप्शन है घटता है, सेकंड ऑप्शन है बढ़ता है, थर्ड ऑप्शन वही रहता है और फोर्थ ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो I hope ये क्वेश्चन आपको सभी लोगों को आता होगा। तो चलिए इसका क्वेश्चन रिवील करते हैं। इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है फ्रेंड्स घटता है, ठीक है। ऊंचाई बढ़ने से वायुमंडलीय प्रेशर जो होता है वो घटता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फोर, फुलर झील भारत के किस राज्य में स्थित है? First option Uttar Pradesh, second option Himachal Pradesh, third option Jammu Kashmir, fourth option Arunachal Pradesh. I hope ये क्वेश्चन आपको आता होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन अधिकतर एग्जाम में पूछे गए हैं। चलिए क्वेश्चन रिवील, क्वेश्चन का आंसर रिवील करते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला है उत्तर प्रदेश में। ठीक है, फुलहर झील जो है भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। चलिए next question, question number twenty five और इस वीडियो का last answer, last question. I hope आपको ट्वेंटी फोर क्वेश्चन तक जितने क्वेश्चन पढ़ा दिए मैंने आपको सभी याद हो चुके होंगे। यदि आप भूल रहे हैं तो आप इस वीडियो को दोबारा वॉच करिएगा, क्योंकि आपके लिए बेनिफिट होने वाला है। ठीक है, दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा है। फर्स्ट ऑप्शन है रैंड, सेकंड ऑप्शन है रियल, थर्ड ऑप्शन है दिरहम और फोर्थ ऑप्शन है येन। चलिए क्वेश्चन का आंसर आप लोग बताइएगा, पाँच सेकंड का टाइम देते हैं आपको। तो इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो होने वाला फ्रेंड्स रैंड। ठीक है, दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा का नाम जो है रैंड है, रैंड ये है दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ठीक है, यदि वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। Thank you for watching me. जय हिंद, धन्यवाद।